Hello guys, welcome back to Hindi explanation of latest Chinese drama The Long Ballad episode 11। अब तक हम देखते हैं शोजू के गवर्नर गोंगसुंग हैंग चंगा को अपने यहाँ रजिस्ट्रार की नौकरी दे देते हैं। कासे को पता चलता है कि असाइल सुन और मूजिन शोजू जा रखे हैं, तो वो उनकी गैर हाजिरी का फ़ायदा उठाकर बियर डिवीज़न को इकट्ठा होने का आदेश देता है। दूसरी तरफ मूजिन और असाई सुन शहर का मुआयना करते हैं और देखते हैं कि उनकी उम्मीद से वहाँ ज़्यादा सैनिक तैनात थे। ऊपर से वहाँ की दीवार और शहरों के मुताबिक ज़्यादा मजबूत थी। चंगा और आउदू एक स्टॉल पर नूडल्स खा रहे थे कि तभी उन्हें याद आता है कि उनके सारे पैसे गरीबों को बांटने में ख़त्म हो गए हैं। वो आउदू को पैसे लेने भेजती है और दुकानदार से बोलती है, मेरा भाई अभी पैसे लेकर आएगा, पर दुकानदार चंगा को सैनिकों के हवाले करने को बोलता है। तभी वहाँ सुन आ जाता है और दुकानदार के पैसे चुका देता है। बाद में वो चंगा को अपने साथ ले जाता है और बोलता है, मेरे मना करने के बाद भी आखिरकार तुम यहाँ आ ही गई। चंगा पूछती है, तुम्हारे घाव कैसे हैं? मूजिन बोलता है, अच्छा वो तुम थे जिसने वो कपड़ा ना बांधा होता तो अब तक सुन का घाव ठीक भी हो चुका होता। सुन चंगा से बोलता है, अब हम शहर से बाहर जा रहे हैं, क्या तुम हमें बाहर तक छोड़ने आओगे? शहर के बाहर पहुंचने पर सुन बोलता है, अगर तुम्हारा शोजू में रहने का कोई इम्पोर्टेंट रीज़न नहीं है तो तुम तुरंत ये शहर छोड़ के चले जाओ। चंगा बोलती है, आखिर वो कहाँ जाएगी? सुन बोलता है, ग्रासलैंड आने के बारे में सोचा है? चंगा बोलती है, वहाँ मैं किसी को नहीं जानती हूँ। सुन बोलता है, लेकिन तुम मेरे को जानती हो। तभी वहाँ कई सारे घोड़ों के दौड़ते हुए आने की आवाज़ आती है। वो सब छिप जाते हैं और देखते हैं बियर डिवीज़न की पूरी सेना शोजू पर हमला करने के लिए आ रही होती है। सुन चंगा से कहता है, मैं आखिरी बार बोल रहा हूँ, जितना जल्दी हो सके तुम शोजू छोड़कर यहाँ से चली जाओ। वहाँ से निकलने के बाद मुजिन बोलता है, कासे की हिम्मत कैसी हुई तुम्हारी गैर हाजिरी में अटैक करने की? वो जीत का पूरा श्रेय खुद लेना चाहता है। सुन कहता है, चिंता मत करो, उस बेवकूफ़ ने हार के ही आना है। दूसरी तरफ चंगा गवर्नर के पास जाकर होने वाले हमले की जानकारी देती है और बोलती है, इमरजेंसी वाली मशाल जला दो और ड्रम बजा के सैनिकों को मदद के लिए बुला दो। पर गवर्नर अभी ड्रम बजाने से मना कर देते हैं। चंगा को गुस्सा आ जाता है और वो गवर्नर को बहुत कुछ सुना देती है। गवर्नर उन दोनों को उनके कमरे में ले जाकर बंद कर देने को बोलते हैं। कुछ समय बीत जाने के बाद गवर्नर चंगा से मिलने आते हैं। चंगा बोलती है, असाइल कबीले ने अचानक हमला कर दिया जिसके लिए हम तैयार भी नहीं थे, फिर भी तुमने ड्रम नहीं बजाया और सैनिकों को नहीं बुलाया। कोई शक नहीं है हम बुरी तरीके से हारे होंगे। बताइए हमने कितने सैनिक गंवाए, दस हज़ार, बीस हज़ार या उससे ज़्यादा? तब गवर्नर बताते हैं कि हम बैटल जीत चुके हैं।
चंगा और आउदू चौंक जाते हैं और पूछते हैं ये सब कैसे हुआ। तब गवर्नर का बॉडीगार्ड जूफंग बताता है कि उन्होंने जानबूझ के ड्रम जल्दी नहीं बजाए, इसलिए असाइल कबीले को लगा उन्हें हमले के बारे में नहीं पता और वो गेट के नज़दीक आ गए। तब उन्होंने तीन हजार तीरंदाज को छिप कर उन पर तीर बरसाने को बोला। असाइल कबीले को पीछे मुड़ने का समय तक नहीं मिला। तब उन्होंने गेट खोलकर अपनी सेना लड़ने को भेजी और अपने चक्रव्यूह में उन्हें फंसा दिया। पर तूका से हार मानने को तैयार नहीं था और दोबारा अटैक करना चाहा। उस समय उन्होंने ड्रम बजा के और सैनिक बुलाए, जिससे कासे डर गया और वापस लौट गया। चंगा पूछती है, पर आपने सैनिकों को छिप कर सरप्राइज अटैक करने को क्यों नहीं बोला, बल्कि ड्रम बजाकर इतना हंगामा किया? कहीं ऐसा तो नहीं था कि हमारे पास कोई सैनिक ही नहीं थे और ये सब केवल उन्हें धोखा देने को था? गवर्नर कहते हैं, तुम्हें वॉरक्राफ्ट भी आता है। चंगा कहती है, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे अपनी मिलिट्री की लर्निंग पे इतना भरोसा था कि मैंने आपके एक्सपीरियंस की इज्जत ही नहीं की। मैं भी आज से दुश्मनों के खिलाफ आपका साथ देना चाहती हूँ। गवर्नर उसको समय में हमले की खबर देने के लिए शुक्रिया अदा करते हैं। दूसरी तरफ जब कासे असाइल कबीला वापस पहुंच जाता है तब मुजिन उससे कहता है, आपको सुरक्षित वापस लौटने पर बधाई हो। जीतने का क्रेडिट लेने के चक्कर में तुम बिना हमें बताए लड़ने चले गए थे। शुक्र मनाओ कि उन्होंने तुम्हारा नामो निशान नहीं मिटा दिया। कासे मुजिन को चुप रहने की धमकी देता है, पर सुन बोलता है, हम पूरी सच्चाई के साथ ग्रेट खान को आज की बैटल के बारे में बताएंगे। अगली सीन में चंगा गवर्नर के पास शहर का नया नक्शा लेकर आती है। चंगा उनसे पूछती है, हम बैटल जीत गए हैं, फिर भी आप इतने परेशान क्यों हो? गवर्नर बोलते हैं, क्योंकि ये तो छोटी सी लड़ाई थी, जंग तो अभी बाकी है। मैंने शुफंग को मिलिट्री गवर्नर के पास और सेना भेजने को बोला है। चंगा पूछती है, इतने छोटे से शहर के लिए और सेना की क्या ज़रूरत है? गवर्नर उसे बताते हैं, क्योंकि असाई कबीले में हमारा असली दुश्मन अभी तक सामने नहीं आया है। वो बताते हैं, शोजू और असाइल कबीले के बीच में एक नदी है, पर हमें सैनिकों की कमी होने के कारण नदी के किनारे निगरानी नहीं रख पाते और असाइल कबीले वाले कभी भी वहां से आ जा सकते हैं। चंगा आइडिया देती है कि असाइल कबीले वाले तैरने में अच्छे नहीं हैं, तो वो ड्राई सीजन ज़्यादा प्रेफर करेंगे, तो क्यों ना हम ऐसा करें कि पत्थरों से एक डैम बनाकर नदी के पानी को रोक ले और उन्हें एक ड्राई सीजन दे दे। वो ये भी बोलती है, अगर वो दोबारा हमला करे तो हम उनकी मेन फोर्स में आधे लोगों को ही लड़ने के लिए भेजें, बाकी बचे हुए आधे को उनके पीछे से हमला करने के बोलें, इससे वो चौंक जाएंगे।
गवर्नर को उसके आइडियाज़ बहुत पसंद आते हैं और वो बोलते हैं, तुम मुझे किसी और की याद दिलाती हो। चंगा पूछती है, किसकी? गवर्नर बोलते हैं, क्राउन प्रिंस क्वीन की। उनकी युद्ध नीतियाँ भी तुम्हारी जैसी ही हैं। जब टैन डायनेसिटी सू डायनेसिटी के खिलाफ लड़ रही थी तब उन्होंने हजारों की सेना ले जाकर अपनी नीतियों से जीत हासिल की थी। चंगा को ये सुनकर गुस्सा आ जाता है। अगले सीन में गवर्नर गोंगसुंग मिलिट्री के गवर्नर से मिलने आते हैं। वो उससे बोलता है, आज तुमने मुझसे बिना पूछे सैनिकों को असाइल कबीले से लड़ने भेज दिया। चार घंटे के युद्ध में तुम्हें मुझ तक एक संदेश भिजवाने तक का समय नहीं मिला। मेरे अंडर नॉर्थ के चार शहर हैं, तुम्हें देखकर बाकी तीन शहर भी ऐसा बर्ताव करने लगे तो क्या होगा? मुझे तो लगता है तुम जानबूझ के टैन डायनेसिटी के खिलाफ जाना चाहते हो। गवर्नर बोलते हैं, आप मुझे गलत समझ रहे हो, पर वो उन्हें गिरफ्तार करवा देता है। उसके बाद वहाँ काशी का मिलिट्री एडवाइज़र सिमाजिन आता है और बोलता है, तुमने सही फैसला लिया है, आज नहीं तो कल शोजू ने असाइल कबीले के अंडर आना ही है, तब मैं याद रखूँगा कि मेरे भाई ने आज हमारी मदद की थी। शुफोंग वापस आकर सीनियर क्वीन और चंगा को बताता है कि कुछ गड़बड़ है। सीनियर क्वीन बोलते हैं, ज़रूर गवर्नर को झूठे इंजाम में कैद कर लिया गया हो। अगले सीन में सुन मुजिन से पूछता है, ये काशी का मिलिट्री एडवाइज़र कौन है? मुजिन बताता है, वो शोजू का ही ऑफिसर था, पर उसने अपनों से गद्दारी करी और बियर डिवीजन का काउंसलर बन गया। सुन बताता है, गोंगसुंग को मिलिट्री गवर्नर ने बंदी बना लिया है। कितनी शर्म की बात है कि इतने अच्छे गवर्नर को उन्हीं के साथ वालों ने चालबाजी करके फंसाया है। वो मुजिन को सीमा पर नज़र रखने को बोलता है और एपिसोड 11 यहीं पे ख़त्म हो जाता है।